धनु राशि के लोगों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहेगा? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी अगस्त के धनु राशिफल के बारे में। इस महीने में ग्रहों की स्थिति किस तरह से रहेगी, कौन-कौन से ग्रह राशि बदलेंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन के हर एक क्षेत्र पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो सबसे पहले इस महीने में होने वाली ग्रहों की स्थिति के बदलाव के बारे में जानेंगे। तो देखिए, अभी महीने की शुरुआत में सूर्यदेव कर्क राशि में है। 16 अगस्त को इनका राशि परिवर्तन होगा और ये कर्क राशि से निकलकर अपनी राशि सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। शुक्र और बुध ये दोनों ही वृष सिंह राशि में विराजमान हैं और 25 अगस्त को शुक्र का राशि परिवर्तन होगा जो कि कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। वहीं 22 अगस्त को बुध भी वक्री हो जाएंगे और मंगल 26 अगस्त को राशि बदलकर वृषभ राशि से मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अभी मिथुन वृषभ राशि में गुरु और मंगल की युति है। केतु कन्या राशि में है और मीन राशि में राहु मौजूद हैं और जो कुंभ राशि है उसमें शनि महाराज मौजूद हैं वक्री स्थिति में। तो कुछ इस तरह से ग्रहों की स्थिति है। अब ये जो ग्रहों की स्थिति है ये किस तरह से आपको प्रभावित करने वाली है, चलिए जानते हैं। सबसे पहले आपके करियर के बारे में जानेंगे, उसके बाद फाइनेंशियल कंडीशन, उसके बाद आपके रिलेशंस के बारे में और फिर हम आप जानेंगे स्टूडेंट्स के बारे में और कुछ उपायों के बारे में। तो करियर की अगर मैं बात करूं तो देखिए, करियर का भाव होता है दसवां भाव। कुंडली के दसवें भाव से हम आपके करियर को देखते हैं और दसवें भाव में कौन विराजमान है? केतु बैठे हुए हैं। केतु जहां उपस्थित हैं आपको कहीं ना कहीं परेशानियों का सामना करना पड़ता ही पड़ता है, क्योंकि केतु का काम है मन ना लगने देना। मन को कभी इसमें लगा दिया, कभी उसमें लगाया, एक चीज़ से संतुष्ट नहीं है, बड़ी दुविधा में चल रहे हैं, ऐसी चीज़ें क्रिएट करता है। तो हो सकता है आपके कामकाज में आपका मन ना लगे, आपको माहौल ही उबाऊ दिखने लगे, मन ही नहीं लगेगा, सारी चीज़ें ऐसी लगेंगी, आलस वाली लगेंगी। तो आपका मन होगा कि काम को छोड़ो, कहीं चल दें। ऐसी स्थिति में क्या होगा, नौकरी बदलने का भी मन में कई बार ख्याल आ जाता है कि नौकरी बदल ली जाए, तो ऐसा लगेगा। लेकिन आप उस लायक हैं कि आप वहाँ डटे रहें और काम करते रहें, क्योंकि ये समय है आपको अपने काम पर फोकस करने का, क्योंकि केतु तो अभी यहीं रहने वाले हैं। लेकिन आपको निराश नहीं होना है, निराशाएं समस्याएं खड़ी करती हैं, सावधानी रखनी है। वैसे दसम भाव के स्वामी बुध होते हैं, लेकिन केतु और राहु ऐसे ग्रह हैं जहां बैठेंगे उस पर आपका अपना अधिकार जमा लेते हैं। दसम भाव के स्वामी बुध महाराज हैं जो कि 22 अगस्त को वक्री होकर अष्टम भाव में जाएंगे।
तब थोड़ी सी समस्याएं और आ सकती हैं। तो आपको इस महीने में मैं कहूँगी थोड़ा सा सावधानी से चलने की आवश्यकता है। 26 अगस्त से मंगल सप्तम में जाएंगे, वहां से वो दसम भाव को देखेंगे तो आपके अंदर एनर्जी आएगी, अपने काम में आपका मन लगना शुरू हो जाएगा, एनर्जेटिक हो जाएंगे आप। और 25 अगस्त को शुक्र भी कन्या राशि में दसम भाव में आ जाएंगे, तब और स्थितियां बदलेंगी, तब आप माहौल को देखकर चीज़ों को ठीक कर पाएंगे। आपके जो छठा भाव है, छठे भाव के स्वामी शुक्रदेव होते हैं, वही दसम भाव में जाएंगे तो मेहनत तो बढ़ेगी, काम का प्रेशर भी बढ़ेगा, लेकिन आपके जो कामकाज है उनके जरिए आपको रिजल्ट मिल जाएगा। व्यापारियों के लिए कहूँगी मैं बहुत अच्छा महीना है ये, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा कोशिश करेंगे उतना ही ज़्यादा उन्नति आपको अपने व्यापार में मिलने वाली है। सप्तम भाव के स्वामी बुध महाराज महीने की शुरुआत में नवम भाव में रहेंगे, जिससे व्यवसाय से जुड़ी हुई यात्राएं भी रह सकती हैं और यात्राएं अच्छी रहेंगी, उनसे आपको लाभ मिलेगा। 22 अगस्त को वो अष्टम में जाएंगे। पूंजी निवेश, पुरानी योजनाएं, इन पर आप विचार विमर्श कर सकते हैं। और 26 अगस्त को मंगल जब मिथुन राशि में सप्तम में आएंगे तो आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार देखने को मिलेगा। मन बड़ा उत्साहित भी रहेगा, खूब मन लगाकर काम भी करेंगे और अपने व्यापार को भी आगे लेकर जाएंगे। तो कुछ इस तरह से आपका कार्यक्षेत्र है। अब आपकी फाइनेंशियल कंडीशन, आर्थिक स्थिति की बात कर लेते हैं। तो देखिए, आमदनी की हम बात करें तो धन तो आपके पास आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन साथ में खर्चा भी होगा। यहाँ मंगल और बृहस्पति इन दोनों ग्रहों की युति है और द्वादश भाव पर पूर्ण दृष्टि है, जिससे खर्चे बढ़ते दिख रहे हैं। शनि भी वक्री अवस्था में बैठे हैं और द्वादश भाव को ही देख रहे हैं, इसीलिए कभी खर्च होगा कभी नहीं होगा, इस तरह की स्थिति बनी रहेगी। सूर्य को अगर देखें तो सूर्य भी महीने के पूर्वार्ध में अष्टम में रह जाएंगे। अब अष्टम में रह के क्या वो भी खर्च को बढ़ा रहे हैं, यानी खर्चा तो दिखाई दे रहा है। ऐसी स्थिति में एक अच्छा बजट प्लान करने की आवश्यकता है। ऐसा होगा कहीं से कुछ खर्चा आ गया, कहीं से कुछ खर्चा आ गया, ऐसी स्थिति हो जाएगी। तो थोड़ा सा कंट्रोल करके चलें, जहां ज़रूरत नहीं है वहां ना करें। गुरु महाराज छठे भाव से द्वितीय भाव को भी देखेंगे तो आर्थिक स्थिति पर सकारात्मक भी प्रभाव पड़ेगा, यानी गुरु की दृष्टि जहां जहां जाएगी उन चीज़ों में वो राहत भी देगी, ऐसी नहीं है। सूर्य महाराज 16 अगस्त से नवम भाव में आएंगे तो आर्थिक स्थिति को थोड़ा सा कंट्रोल करने का कार्य करेंगे। 16 अगस्त से आर्थिक स्थिति में थोड़ी सी आप संभाल पाओगे, आप संतुलन बिठाने का प्रयास भी करेंगे, आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ भी कर पाएंगे। लेकिन हाँ, व्यापार से अच्छे लाभ कमाने के योग बने हैं, कामयाबी दिख रही है। अब रिश्तों के बारे में जानें तो सबसे पहले प्रेम संबंध की ही बात कर लेते हैं। तो देखिए, प्रेम संबंध आपके पंचम भाव के स्वामी अष्टम में है, वक्री शनि महाराज की दृष्टि पंचम भाव पर है, तो थोड़ा सावधानी रखें। एक दूसरे को हो सकता है समय ना दे पाएँ, ठीक से समझ ना पाएँ, तो ये वजह हो सकती है कि एक दूसरे से बने ना, एक दूसरे से तू तू मैं मैं हो जाए। लेकिन पंचम से पंचम, देखिए पंचम से पंचम यानी कि नवम में बुध और शुक्र जैसे ग्रहों का प्रभाव है, तो रिश्तों को संभाल पाएंगे, कामयाबी हासिल हो जाएगी संभालने में, कोशिश करते हैं तो। तो इस रिश्ते को फिर खूबसूरती से भी आप चला सकते हैं। और देखिए यहाँ 26 अगस्त को जब मंगल महाराज सप्तम में आएंगे तब प्रेम जीवन के मामले में अच्छा रहेगा और विवाह के प्रस्ताव भी आप दे सकते हैं, तब प्रेम विवाह के भी योग आपके लिए बनती हुई दिखाई देंगे। इसके बाद विवाहित लोगों की बात की जाए तो पूर्वार्ध का समय ज़्यादा अनुकूल रहेगा विवाहित लोगों के लिए। शुक्र महाराज बुध के साथ नवम भाव में मौजूद होंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक दूसरे के साथ लंबी यात्राओं पर जा सकते हैं, खूबसूरत जगह की सैर कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ प्रेम बढ़ेगा। ससुराल में भी आपका अपना जो एक सामंजस्य है वो बना रहेगा। बड़े खुशी का अवस्था आपके लिए इस समय अवधि में रहने वाली है। तो कुल मिलाकर ये भी चीज़ें ठीक रहेंगी। पारिवारिक जीवन, तो पारिवारिक जीवन मिला जुला रहेगा। आ, भाई बहनों की मदद तो आप करते हुए दिखाई देंगे और आपकी मदद से वो आगे भी बढ़ेंगे। देवगुरु बृहस्पति छठे में बैठकर नवम दृष्टि से दूसरे भाव को देखेंगे तो कुटुंब के बीच में भी प्रेम है, एक दूसरे के साथ खड़े रहेंगे। और साथ में जो राहु महाराज हैं वो थोड़ी समस्याएं खड़ी कर सकते हैं, थोड़ा शांति दे सकते हैं। तो जब भी ऐसी चीज़ें हों तो उस समय अवस्था में आपको परिस्थितियों को संभालने का कार्य करना है, बस इस चीज़ को ध्यान देना है, परिस्थितियों को उस समय संभालना है। और यहाँ पिता को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं, पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। और आपका स्वास्थ्य अगर देखा जाए तो आपका स्वास्थ्य ठीक ठाक रहेगा, बहुत बड़ी ऐसी प्रॉब्लम नहीं दिखाई देंगी। अगर आप छोटी मोटी चीज़ों को छोड़ दें, आंखों से जुड़ी समस्या हो गई या जोड़ों में दर्द हो गया, इस तरह की चीज़ें रहेंगी। और बाकी ओवरऑल देखा जाए तो ठीक ठाक रहने वाला है। स्टूडेंट्स की देख लेते हैं, स्टूडेंट्स के लिए कैसा समय है। तो स्टूडेंट्स के लिए ये महीना बहुत अच्छा है, कठिन मेहनत करेंगे उसके बाद सफलता भी अच्छी मिलेगी। विदेश जाकर पढ़ने की बारे में सोच रहे हैं और प्रयास कर रहे हैं तो उसमें सफलता भी आपको मिलेगी। हालांकि खर्चा तो रहेगा, विदेश जाने के लिए ही सही या पढ़ाई के लिए सही, लेकिन हाँ आपको सफलता ज़रूर देखने को मिलेगी। अब उपायों की बात कर लेते हैं, क्या उपाय आपको करने चाहिए। प्रतिदिन अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगाएं या तो या फिर केसर का तिलक लगाकर ही बाहर निकलें। काम पर जाते हैं या घर में रहते हैं तब भी इस चीज़ को ज़रूर करें। और सूर्यदेव को अर्घ देना शुरू कर दें, सूर्यदेव को भी अर्घ दें, हल्दी डालकर, थोड़ा सा हल्दी डाल लें उसमें लोटे में और थोड़े से चावल डाल लें और तब उसको आप अर्घ दें सूर्यदेव को, तो ये बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।